knee replacement surgery या घुटना बदले की सर्जरी कितने में होती है? अगर हम Delhi की बात करें तो नॉर्मली तीन से साढ़े पाँच लाख के बीच में दोनों घुटनों के बदलने की सर्जरी हम कर सकते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है कि हम कितने बड़े हॉस्पिटल में और किस तरह का इम्प्लांट लगा के सर्जरी कर रहे हैं। अगर हम किसी बड़े हॉस्पिटल में सर्जरी कर रहे हैं जहाँ पे कि ओटी फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं, आईसीयू फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं, और अगर हम सिंगल रूम में सर्जरी करते हैं तो इसकी कॉस्ट साढ़े पाँच लाख तक पहुँच जाती है। knee replacement में पेशेंट नॉर्मली हॉस्पिटल में चार से पाँच दिन के लिए रहता है और इसमें फिजियोथेरेपी की कॉस्ट इंक्लूडेड होती है। लेकिन यही सर्जरी अगर हम किसी छोटे हॉस्पिटल में कर रहे हैं और अगर हम इम्पोर्टेड इम्प्लांट ना यूज़ करते हुए कोई इंडियन इम्प्लांट या कोई कोरियन इम्प्लांट यूज़ कर रहे हैं तो इसकी कॉस्ट लगभग तीन लाख के करीब पड़ती है। knee replacement एक बहुत ही सक्सेसफुल सर्जरी है। हम कहाँ पे कर रहे हैं और किस तरह का इम्प्लांट लगा रहे हैं, इसी से इसकी कॉस्ट में बहुत फ़र्क पड़ जाता है। एक फ़र्क ये भी पड़ता है कि अगर हम सर्जरी एक स्टेज में कर रहे हैं या दो स्टेज में। अगर हम एक बार में एक ही घुटने का operation करते हैं और फिर मरीज़ को तीन दिन के लिए हॉस्पिटल में रुकवा के फिर दूसरे घुटने की सर्जरी करते हैं तो हॉस्पिटल स्टे पाँच दिन की जगह सात दिन की हो जाती है और कॉस्ट में भी बीस से तीस हज़ार रुपये का फ़र्क पड़ता है। Thank you.